स्वागत है आपका हमारे चैनल नमस्ति थालेंड में अब हम जा रहे हैं खावची चैन में जहाँ पर एक चूना पत्थे की पहाडी है जो अपने बड़े 109 मीटर बाई 70 मीटर गोल्डन लेजर बुद्धा के कारण प्रसिद्ध है इस जगर के बारे में कहें तो खावची चैन बुद्ध छबी दुनिया में सबसे बड़ी नकाशिदार बुद्ध छबी है अब हम मोस सिनिक व्यूपॉइट की तरफ जा रहे हैं जहाँ पर खड़े होकर हम सामने बुद्ध की छबी देख सकते हैं तो यह है आपके लिए दुद्ध बुद्धा मांकिन का इस पहाड़ी के आसपास के शेत्र में जाड़िया और विबिन्न फल और फूलों के पेड़ है वियत्नम यूद्ध के दौरा उत्खरन के बाद बुद्ध परवत ने एक विशिश्र आकार प्राप्त किया था वह पूरी धर्र से बुद्ध की छबी के अनुरूप था सार 1996 में राजा के राज्य बिशेक की पचेस्वी वर्षकाट और अध्यात्मिक अभ्यास के लिए ये बुद्ध प्रतीमा बनाई गई थी आधुने उपकरणों के साथ बुद्ध की रूप रिखा का चित्रन किया गया था बुद्ध की छबी को बाद में सोने की पत्ती से जड़ा गया था जिससे पहाड को एक पवित्र स्वन के रूप में स्ताय स्थिति का अशिरवाद मिला भगवान बुद्ध की छवी को तराशने के लिए पहली बार दिगाइड़ेट लेजर टेक्नोजी का इस्तमाल किया गया ये कमपास की डिजाइन देखिए यहाँ पर बुद्ध का मंदीर भी है यहाँ पर आप मौंग भी देख सकते है ये वटमरुक्ष है जो ओरिजिनेट करता है इंडिया से कई सारे पुराने फोटोग्राप से आपट दिस्पले किये गए है तो ये था सफर हमारा मौंटिन दुद्धा का और इसके बाद हम आपको लेए जा रहे है तो यहाँ पर लाइब सेफूद रखा गया है सो वाटेवर यू और यह इस फ्रेश बड़ी सी ब्यू क्रैप रखी गही है इंटरेंस पर यू कन सी रेस्टोरेंट इस आप बेग साइट इस ताम तो गो ओम थाइनन में बारिश कभी भी गिर सकती है तो अभी हम जा रहे हैं कोफी पीने के लिए के लिए केटलोग काफे में इस काफे में कैट्स है जिने आप फीड कर सकते है जिनके साथ आप खेल सकते है फोटोग्राफ निकाल सकते है अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आज ही सब्सक्राइब कीजी